Welcome M P M K channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइज, आज हम बात करने वाले मध्य प्रदेश वर्ग 3 मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की कट ऑफ के बारे में। एम पी टी ई टी की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो फाइनली यहाँ पर आ चुकी है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे M P T E T expected cut off. काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे, सर हमारी जनरल कैटेगरी है, हमारी ओबीसी है, हमारी एस सी है, हमारी एस टी है, कट ऑफ बताइए। तो चलिए यहाँ पर डिस्कस हम कर लेते हैं। आपकी शिफ्ट 2 का कट ऑफ ये रहने वाला है। अभी शिफ्ट फर्स्ट का भी हम आपको बताएंगे, बिल्कुल भी चिंता आपको नहीं करनी है। चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, तो हर एक कट ऑफ आपको मिलेगी। आपके 5 मार्च की 6 7 जितना भी एग्जाम आपके हुए सभी शिफ्टों की और हर एक डेट की यहाँ पर आपको कट ऑफ मिलेगी गाइज। तो चलिए यहाँ पर M P T E T shift 2 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके कट ऑफ आप यहाँ पर देख सकते हो। कट ऑफ है जो स्टूडेंटों के रिव्यू से हमें मिली है। और यहाँ पर आप जनरल की देख पा रहे होंगे 115, 125। ओबीसी की अगर हम बात करें तो 110 और 120 यहाँ पे इसको रहने वाला है। अगर आपके थोड़ा कम नंबर भी है इसके आसपास तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, बिल्कुल भी चिंता आपको नहीं करनी है। गवर्नमेंट जॉब तो आपका पक्का है गाइज, मैं बोल रहा हूँ ना, क्योंकि ये इलेक्शन का टाइम है और गवर्नमेंट आपको गवर्नमेंट जॉब अवश्य देगी, बिल्कुल भी चिंता आपको नहीं करनी है। तो जनरल का देख लो आप यहाँ पे कट ऑफ और ओबीसी का कट ऑफ आप यहाँ पर देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं एस सी और एस टी वालों की। सो एस सी और एस टी का यहाँ पर दिखाया हुआ है। एस सी का जो रहने वाला है 105 रहने वाला है और जबकि यहाँ तक अधिकतम 115। एस टी की अगर हम बात करें तो 95 से 105 आपका यहाँ पे रहने वाला है एक्सपेक्टेड कट ऑफ। ये भी डिपेंड करता है कि आपकी कौन सी शिफ्ट थी, कौन सा दिन था, है ना। तो ये जो फैक्टर है काफ़ी इफेक्ट करते हैं कट ऑफ को और आपका जेंडर भी। सो, राजस्थान से भी काफ़ी सारे स्टूडेंट थे, मध्य प्रदेश से भी काफ़ी सारे स्टूडेंट हमसे मिले थे। तो आप कमेंट करके भी बता सकते हो कि कौन सी शिफ्ट का आपको कट ऑफ चाहिए और कौन से डे का, हम आपको अवेलेबल करवा देंगे। चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा, तो आपको मध्य प्रदेश वर्ग 3 की ए टू जेड जानकारी आपको मिलेगी।